हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। सो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पांच ऐसे instagram story के आइडियाज़ जिनको अगर आप फॉलो करते हो तो आपकी instagram story काफ़ी इंटरेस्टिंग लगने लगेगी। सो गाइस, ऑलमोस्ट हम सारे लोग instagram यूज़ करते हैं और instagram पे स्टोरीज अपलोड करते रहते हैं। बट गाइज, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिनको अगर आप फॉलो करते हो ना तो आपकी instagram story काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगी। और गाइज, मैं पांच तरीके आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जिनको शायद आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे। हो सक-, हो सकता है एक आध ट्रिक आप में से किसी को पता हो, बट बिलीव मी आपको ये पांचों ट्रिक्स काफ़ी मज़ेदार लगने वाली हैं और आपको लगेगा कि हाँ यार कुछ यूज़फुल सीखा है इस वीडियो से। सो, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन भी ऑन कर लो, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे बनाता रहता हूं। सो यार वीडियो थोड़ा सा लेंदी है बिकॉज कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन हवा में सिखाई नहीं जा सकती। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलो टाइम को वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सो जान लेते हैं कौन से हैं वो पांच आइडियाज़ जिनका यूज़ करके आप अपनी स्टोरी को काफ़ी इंटरेस्टिंग बना सकते हो। सो गाइज, बात करते हैं सबसे पहली ट्रिक की जिसको आप फॉलो करोगे ना तो आपकी स्टोरी बहुत ही मस्त लगने वाली है। आपको करना क्या, आपको स्टोरी वाले सेक्शन पे जाना है, कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है जिसको आपको अपलोड करना है। जैसे मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। इतना करने के बाद आपको जो टेक्स्ट के बगल वाला आइकन दिख रहा है ब्रश का, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने ब्रश का साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लेना है, इतना बड़ा कर लेना है। उसके बाद गाइज़ यहाँ पे ये पेंट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से नीचे कोई कलर सेलेक्ट कर लेना है। मैं प्रेफर करूँगा कि रेड आप सेलेक्ट करिए, रेड क्योंकि काफ़ी अच्छा लगता है। इसके बाद आपको जिग जैग मोशन में अपने फ़ोटो के ऊपर ड्रैग कर देना है। इतना करने के बाद गाइज आपको ऊपर ब्रश का आइकन मिलेगा, ब्रश पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद अपने फ़ोटो के ऊपर से इसे इरेज कर देना है धीरे धीरे। सो, इस तरह से आप इसको इरेज कर दीजिए। मैंने बहुत ही जल्दी जल्दी में करा है तो सही से हुआ नहीं। आप बहुत आराम से जब इरेज करोगे तो ये बहुत ही अच्छा लुक देगा आपके फ़ोटो को, और आप देख सकते हो कि अभी भी ये काफ़ी सही लग रहा है। बस थोड़ा सा सही से अगर इरेज करता तो ये और अट्रैक्टिव लगता है। सो, इस ट्रिक को फॉलो करके आप अपने फ़ोटो को काफ़ी प्रोफेशनल लुक दे सकते हो, जैसा कि आप देख सकते हो इस फोटो में। ओके, सो अब बात करते हैं अपनी सेकेंड ट्रिक के बारे में, वो है गाइस कोलाज। कैसे आप instagram में कोलाजेज में स्टोरीज़ को अपनी अपलोड कर सकते हो, कैसे अपने फ़ोटोज़ को मर्ज कर सकते हो। तो इसके लिए आप अपनी स्टोरी वाले अपलोड वाले सेक्शन में आ जाइए। सो यहाँ पे आप देख सकते हो लेआउट का ऑप्शन है, लेआउट पे आप क्लिक कर दीजिए। अब आपको इसमें बहुत सारे फ्रेम्स मिल जाएंगे, जैसे आपको ये फोर फोटो का फ्रेम है, ये डुअल फोटो का फ्रेम है, इसी तरह बहुत सारे फ्रेम्स मिल जाएंगे। तो इसमें अगर आपको फ़ोटो इंसर्ट करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है गाइस, आपको ये नीचे जो कॉर्नर में आइकन है इस पर क्लिक करना है। इसके बाद अपना कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है, फिर नेक्स्ट करके कोई अगला फ़ोटो।
सो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोटोज़ को कोलाज में एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद इसे टिक करके आप इसे चाहे जूम आउट करिए, जूम इन करिए, ड्रैग करके आप इस पर बहुत सारे फिल्टर्स भी अप्लाई कर सकते हो जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं। तो इस तरह से आप अपनी स्टोरी में एक साथ कई फ़ोटोज़ को सिर्फ एक फ़ोटो में मर्ज करके लगा सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छी ट्रिक है, आप इसका यूज़ ज़रूर करना। सो गाइज़ अब बात करते हैं अपनी थर्ड ट्रिक के बारे में। गाइज़ ये ट्रिक भी बहुत ही अमेजिंग है, ये आपको कई बार काफ़ी हेल्प कर सकती है आपकी स्टोरी को थोड़ा सा फोकस बनाने के लिए। अगर आप किसी ऑब्जेक्ट की फ़ोटो आप अपनी स्टोरी में लगा रहे हो तो, तो इसमें जैसे मैंने ये वाला फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। सो इस फोटो में मुझे किसी ऑब्जेक्ट को हाईलाइट करना है, तो इसके लिए गाइज़ आपको क्या करना है, आपको यही टेक्स्ट के बगल वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एरो का आइकन दिख रहा होगा, आप एरो पे जाइए। इसके बाद यहाँ से एरो का कोई कलर सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आपको पसंद हो। तो एरो पे क्लिक करने के बाद आप जिधर से भी ट्रैक करोगे आपके स्क्रीन पे, आपके फ़ोटो पे एरो जनरेट होना शुरू हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हो मैं ऊपर से नीचे स्वाइप करूंगा तो ये एक एरो जनरेट हो गया, लेफ्ट से राइट स्वाइप करूंगा तो एक ऐसे एरो आ गया। अब कलर भी आप चेंज कर सकते हो। सो इस तरह से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को बहुत ही हाईलाइट कर सकते हो या उस पर सबका ध्यान आकर्षित कर सकते हो कि यहाँ पे कुछ है जिसे आपको देखना चाहिए। सो गाइज ये था एक तरीका अपनी स्टोरीज़ में एरोज़ को इंसर्ट करने का। आई होप आपको पसंद आया होगा। सो गाइज अब बात करते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक के बारे में, वो है गाइज टेक्स्ट की एडिटिंग। सो टेक्स्ट की एडिटिंग आप instagram स्टोरीज में बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो, आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, बट मैं आपको जो कुछ ट्रिक्स बताने वाला हूँ वो बहुत ही यूज़फुल होंगी अगर आप उनका यूज़ करोगे तो। सो, अगर आप इस तरह का कोई फ़ोटो या किसी भी तरह का आप अपना फ़ोटो यहाँ पे लगा रहे हो तो आप अगर इसमें कोई टेक्स्ट लिख रहे हो, सो, जैसे मैंने यहाँ पे ये टाइप किया नेचर्स ब्यूटी। अब अगर इसे आपको स्टाइलिश बनाना है तो आप क्या कर सकते हो गाइज, आप इसको एक बार और सेम यही टाइप करिए। इसके बाद इसका कोई कलर ले लीजिए, इसको गाइज आप ड्रैग करके उसी शेप में उसी के ऊपर थोड़ा सा एडजस्ट कर दीजिए। तो गाइज इस तरह से आप सेम टेक्स्ट को दो बार टाइप करके अलग-अलग कलर में ऊपर नीचे रख के अपने फॉन्ट को काफ़ी स्टाइलिश बना सकते हो। आप देख सकते हो कि ये थोड़ा सा बोल्ड हो गया है और, और कोई तरीका नहीं है आपको instagram पे इस तरह का इफेक्ट पाने का। सो गाइज अब मैं आपको एक और तरीका बता रहा हूँ। जैसे आपने यहाँ पे लिख दिया है नेचर्स ब्यूटी, अब इसको अगर आपको और अट्रैक्टिव बनाना है तो आप एक काम और कर सकते हो, आपको इसी पेंट वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद ये ब्रश वाला आइकन है, इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेना है और इसे इतना बड़ा कर लेना कि आपका टेक्स्ट जितना बड़ा हो उस साइज़ का कर लेना है। उसके बाद पेंट वाले आइकन पे नीचे आ जाइए, यहाँ पे क-, नीचे कलर्स के ऑप्शन में से कोई कलर सेलेक्ट करने के बाद आप अपने फॉन्ट पे सिंगल टैप कर दीजिए बस। जैसे मैंने टैप किया, अब कोई दूसरा कलर ले लिया, फिर उससे टैप किया, फिर तीसरा कलर लिया, टैप, नेक्स्ट कलर टैप।
सो, इस तरह से आप अपने फ़ॉन्ट को काफ़ी स्टाइलिश लुक दे सकते हो। अगर आप सही से इन फ़ॉन्ट्स के पीछे कलर टैप करोगे तो आपका फ़ॉन्ट काफ़ी मज़ेदार दिखने लगेगा, काफ़ी अट्रैक्टिव दिखेगा। सो, इस तरह से भी आप अपने टेक्स्ट को स्टाइलिश बना सकते हो और अपनी स्टोरीज़ में उनको यूज़ कर सकते हो। और गाइज़ जो मैं फाइनल ट्रिक आपको बताने वाला हूँ वो काफ़ी मज़ेदार है। बिकॉज गाइज़ कई बार क्या होता है कि हम अपने instagram पे स्टोरी लगाते हैं बट हम चाहते हैं कि कुछ स्पेसिफिक लोग उस स्टोरी को ना देखें या उनसे हम उस स्टोरी को छुपाना चाहते हैं कि वो स्टोरी उनके मोबाइल पे ना जाए। तो इसके लिए गाइज़ इसमें एक सेटिंग का ऑप्शन होता है जिससे आप कुछ पर्टिकुलर लोगों से अपनी स्टोरी को हाइड कर सकते हो। इसके लिए गाइज़ आपको करना क्या है, आपको अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद इन थ्री लाइंस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको प्राइवेसी में जाना है। प्राइवेसी में जाने के बाद आप थर्ड ऑप्शन पे देख सकते हो स्टोरी का ऑप्शन है, आपको स्टोरी पे क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर लिखा है हाइड स्टोरी फ्रॉम। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जिन लोगों से आपको अपनी स्टोरी हाइड करनी है उनको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बैक कर देना है। अब अगर मैं कोई भी स्टोरी लगाता हूँ तो जिन छः लोगों को मैंने सेलेक्ट किया है उनके मोबाइल पे मेरी स्टोरी नहीं जाएगी, वो मेरी स्टोरी को नहीं देख सकते। सो अभी आप यहाँ पे देख भी सकते हो हाइड स्टोरी फ्रॉम सिक्स पीपल्स, मतलब सिक्स छः लोगों को मैंने सेलेक्ट कर रखा है तो वो हमारी स्टोरी को देखने के लिए एलिजिबल नहीं है। सो, इस तरह से गाइज आप अपनी इंस्टा स्टोरी को किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए हाइड कर सकते हो। गाइज ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग थी, इसका भी यूज़ आप कर सकते हो।
सो आई होप गाइज आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, आपको ये पांचों tricks काफ़ी अमेजिंग लगी होंगी और इनका यूज़ करके आप अपनी स्टोरी को काफ़ी इंटरेस्टिंग अब बनाओगे। सो यार अगर वीडियो पसंद आया तो यार लाइक ज़रूर करो और अगर अभी तक सब्सक्राइब वाले रेड बटन को ब्लैक नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।